अच्छी बात है, पूजा पाठ कभी दिखावा का नहीं करना चाहिए। और अगर हम अपने संस्कृति, अपने संस्कार को दिखावा भी करते हैं तो हमको उस पर स्वाभिमान होना चाहिए। क्यों डरते हैं वो पूजा दिखाने से? किससे डरते हैं कि कोई वोट बैंक उनका खराब हो जाएगा? इसका जवाब उनसे पूछिए कि हम पूजा करते हैं लेकिन दिखाते नहीं हैं, क्या कोई नाराज हो जाएगा क्या उनसे? थेथरोलॉजी, थेथरोलॉजी के डिग्री वाला क्या होता है कि माथा टकराते रहता है, पढ़ा लिखा नहीं है, थेथरोलॉजी की डिग्री है, इसीलिए वो माथा जो है किसी से माथा टकरा देगा। तो हम अपना माथा काहे टकराएंगे भाई? और आपको कितना बार जवाब दिया चु-, जा चुका है, तो या तो आपका, अ, अगर दिमागी तौर पे अगर आप इस बात को ध्यान नहीं रख पा रहे हैं तो इसका जवाब कौन रोज रोज देता रहेगा।
नमस्कार, मैं प्रिंस कुशवाहा फर्स्ट बिहार झारखंड देख रहे हैं। देखिए, Tejashwi yadav के बयान पे अब बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष dilip jaiswal भड़क गए हैं। आपको बता दें, dilip jaiswal tejashwi yadav कह रहे हैं कि वो थेथरोलॉजी के डिग्री लिए हैं, पढ़े लिखे तो है नहीं। इसके साथ ही बिल पढ़ने की हिदायत दे रहे हैं, कह रहे हैं वक्फ बोर्ड को लेकर जो बिल आ रहा है उसे tejashwi yadav पढ़े तो है नहीं, तो फिर कैसे बोल सकते हैं। क्या कुछ कह रहे हैं dilip jaiswal, पहले आप उनके बयानों को सुने।
आज भारतीय जनता पार्टी के मीडिया सेल की बैठक और जो हमारे पैनलिस्ट हैं, प्रवक्ता हैं, उनके साथ मेरी पहली मुलाकात हुई। और जैसा कि मैंने महसूस किया कि आज जो राजनीति चल रहा है बिहार में, वो सिर्फ आरोप प्रत्यारोप की राजनीति हो रही है। और जो मीडिया कर्मी भी हैं, सिर्फ ये उनका रूटीन हो गया है कि प्रतिपक्ष के नेता ने ये कहा और आप क्या कह रहे हैं। तो ये राजनीति का स्तर थोड़ा गिरता जा रहा है। मुझे लगता है कि जो राजनीतिक दल के लोग हैं उनको जो मूलभूत समस्या है समाज का, रोटी, कपड़ा, मकान, स्वास्थ्य, चिकित्सा और उसके साथ कम्युनिकेशन, इस पर कोई चर्चा नहीं होती है। चर्चा एक ही ढोल रोज बजाते हैं। तो मुझे लगता है कि विपक्ष को, और अगर हम में कोई कमी है तो हम लोग सभी को जनता के बातों को, उनके समस्याओं को ओर भी ध्यान देना चाहिए। तो हमने अपने सभी पैनलिस्ट को कहा है कि हम सिर्फ जवाब देने के लिए अपनी राजनीति नहीं करते हैं। हम क्या कर रहे हैं उसको बताने के लिए भी राजनीति करते हैं। तो ये तो आज हमारा बैठक था। अगर आप लोग का कोई सवाल हो तो बताइए।
सर हुए कि विशेष राज्य का दर्जा दिलाने की वादा किया था, क्या हुआ उस वादे का? आज बयान दिया उन्होंने।
ये आ, कितना बार वो बोल चुके हैं, उनसे एक बार पहले सवाल कर लीजिएगा कि आप कितना बार बोल चुके हैं और आपको कितना बार जवाब दिया जा चुका है। तो या तो आपका अगर दिमागी तौर पे अगर आप इस बात को ध्यान नहीं रख पा रहे हैं तो इसका जवाब कौन रोज रोज देता रहेगा।
सर Tejashwi आज पूजा करने पहुँचे थे, वो कह रहे हैं कि हम लोग पूजा पाठ करते हैं लेकिन दिखावा नहीं करते हैं, ढोंग नहीं रचते हैं।
सर अब
अच्छी बात है, पूजा पाठ कभी दिखावा का नहीं करना चाहिए। और अगर हम अपने संस्कृति, अपने संस्कार को दिखावा भी करते हैं तो हमको उस पर स्वाभिमान होना चाहिए। क्यों डरते हैं वो पूजा दिखाने से? किससे डरते हैं कि कोई वोट बैंक उनका खराब हो जाएगा? इसका जवाब उनसे पूछिए कि हम पूजा करते हैं लेकिन दिखाते नहीं हैं, क्या कोई नाराज हो जाएगा क्या उनसे कि भाई वो पूजा करने जा रहे हैं? ये सब बोल करके क्यों जनता को बेवकूफ बनाते हैं? अगर पूजा करते हैं, अगर सौ आदमी देखता भी है तो हमको गर्व है कि हम अपने धर्म का पूजा करते हैं। अगर हमारे मुसलमान भाई मस्जिद में जाके नमाज पढ़ते हैं तो उनको भी गर्व है कि हम जो है अपने धर्म का पालन करते हैं। धर्म के प्रति आस्था रखना यह मजबूरी नहीं है, यह हमारा संस्कार है। तो उनको पहले संस्कार सीखना चाहिए।
सर वक्फ बोर्ड पर जो है Tejashwi कह गुमराह
अभी उस पर शाम में पढ़ेंगे, वो वो कुछ ज्यादा विद्वान है, अभी जो चीज आया ही नहीं है, शाम में आएगा तो वो विद्वान है ना, थेथरोलॉजी का डिग्री है तो ज्यादा विद्वान है, हम उतना विद्वान अभी नहीं है। हम शाम में जब पढ़ेंगे तब कोई बात बोलेंगे।
उन्होंने कहा कि देश को बांटने की
थेथरोलॉजी, थेथरोलॉजी के डिग्री वाला क्या होता है कि माथा टकराते रहता है, पढ़ा लिखा नहीं है, थेथरोलॉजी की डिग्री है, इसीलिए वो माथा जो है किसी से माथा टकरा देगा। तो हम अपना माथा काहे टकराएँगे भाई?
सर एक बड़ी घटना है और दिन दहाड़े पीएनबी बैंक में
पीएनबी बैंक से है वो लूट।
देखिए मैं बताता हूं, नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में अपराध पर हम लोगों ने जितना प्रयास हमसे हो सकता है लगातार हम कर रहे हैं और अपराध पर जीरो टॉलरेंस हमारा है। आपने देखा कि पूर्णिया में तनिष्क में लूट हुआ, सोना का लूट हुआ और चारों अपराधी पकड़े गए। और जिस तरह से बेऊर जेल से, किसी से पूछिए ना कि वो किसका आदमी सब है, ये सब भी तो बताना चाहिए ना कि लुटेरा सब किसका आदमी है, इसका भी साथ साथ जवाब पूछ लिया कीजिए। तो चार दिन के अंदर, पांच दिन के अंदर ही पूर्णिया का तनिष्क का लुटेरा पकड़ा गया।
कानून अपना काम कर रहा है और जो लोग इस चीज का बढ़ावा बिहार में देना चाहते हैं, कम से कम ये सब काम नहीं करें तो अच्छा है। हो गया, हो गया, आज इतना ना फिर।
तो आपने सुना दिलीप जायसवाल पटना में हुए बैंक लूट कांड को लेकर भी कर रहे हैं, कोई छोड़ा नहीं जाएगा, अपराधी अपराध कर रहे हैं तो उनके ऊपर कार्रवाई होगी, जल्द पकड़े जाएंगे। इसके साथ ही बिहार विशेष राज्य दर्जे को लेकर भी कह रहे हैं, tejashwi yadav थेथराई करते हैं, उनको दिमागी रूप से वो भूल जाते हैं, उनको ध्यान में रखना चाहिए। हम लोग बार-बार एक ही सवाल का जवाब नहीं देंगे। बहरहाल इस खबर में इतना ही। इसी तरह तमाम खबरों के बने रहे हैं First Bihar Jharkhand देख रहे हैं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.